आप किसी के प्यार में है यह पहिचानने के चार टिप्स चलिए इसके बारे में आज बातचीत करते हैं मेरा मैं डॉक्टर दीपक केड़ेकर में मनोविकार सेख्स रोग सम्मोहन था जैसे नुग के दियों महाराष्ट्र में मुंबई पुने अकुला हिहां प्रेक्टिस करत हूं बच्चे लोगने मेरी पास में बुल दे की ने मुझे गर्ल्रेंड है और मुझे यह पता नहीं है कि मैं उसके पियार में हूं कि ना हुँ हमारी दोस्ती है और उसे कम चाहते है और अबSQL और अगे कहा बढ़ना है नई बढ़ना है प्यार है नहीं अई है ऐसा कुछ कि मैंने आगे बढ़ना चीए क्या मेरा प्यार है कि मैं इसी उसके पास में बैठके बाते करके टाइम पास कर रहा हूं तो ऐसे सवाल लोग करते रहें इसके लिए मैं आपको वीडियो बता रहा हूं आगे एक साल से जादा आपका प्यार है और एक दुसरे के साथ में आप है बाते करना फोंद प्रौते करना मिलना जूलना जो भी कुछ है एक साल से जादा है तो चांश यह है कि आप उसके प्यार में हो और उसमें विदाओड इनी फीजिकल रिलेशनशिप मातलब कोई कि फिजिकल रिलेशन्शिप है तो फिर क्या होता है वो अलग लेवल पर चले जाता है और उसके माइने अलग हो जाते है फिर वो कोई प्यार भी रहता है फिजिकल इतना अट्रेक्शन रहता है कि उसके लिए फिर आप में कुछ भी करने को तयार रहता है तो I am not talking about फिजिकल रिलेशन्शिप में इसके बारे में बात नहीं कर रहा हूं तो पहला है कि एक साल से प्यार है और आपको कोई फिजिकल कॉंटेक्ट ने हो और तभी आप इसे को चाहते है और बड़े द्ली से चाहते है एक दूसरे को ऐसा लगता है कि ने एक पास में बैटना चाहिए प्यार में प्यार में तीसरा जब आप उसका टेक्स मेसेच पढ़ रहे हैं तो आप वाटसेब में से जाय हुआ है आप मेसेच जब पढ़ रहे तो आप जाने अंजाने में उसके आएँ तो उसको बहुत सबकॉण्शन में सबकॉण्शन इसके बारे में बहुत जादा एट्रेक्शन बना हुआ है या बहुत ज्यादा प्यार है, ya subconscious नहीं, चवता है कि आप उसका स्फीकार करते हो, unconditional, जैसी है वैसी है, कोई आपने को दुर्गुन लगते नहीं, उसका दाभ सब ठीक लगता है, कोई Problem दुर्गुन है तो दुर्गुन है, उसमें कोई Problem नहीं है, तो आप उसको unconditional accept करने को तयार कि ने मुझे यह नहीं चाहिए फिर में उसका स्विकार करने को तयार ने मुझे उसका यह अच्छा लगता नहीं है तो फिर वह निकाल दो तब मैं प्यार करूंगा ऐसा नहीं जो जैसा है वैसा नहीं तो वह यह आप देखते हैं और वह यह है तो समझना है कि आप उसके प्यार में हो तो मैंने चार बाते मनें बताई नंबर एक जो है कि एक साल से ज्यादा आपका प्यार है विदावड इनी फिजिकल एटेश्मेंट नंबर दो आप कॉपी करना चालू कर रहे है स्टाइल खाना पीना वगरे उसमें के कुछ और जैसे नहीं है वैसी नहीं है तो चार बाते होती है समझाना कि आप किसी के भी नाट उनली गर्फ्रेंड बॉइफ्रेंड किसी के भी आप प्यार में हो तो इसके बारे में आपको सवाल होंगे तो नीचे नंबर दिये वह उसके उपर आप मुसे कांटक्स कर सकते हैं औ वो डॉक्टर केड़ेकर मुनोविकास टाइब डॉनलोड कर उसमें फ्री चैटिंग भी कर सकते उसमें काफी सारे वीडियो भी है थैंक यू वेरी मुच ते जसमें प्यूए.